नमस्कार प्रशिक्षकों, आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग करने वाले हैं प्रीवियस ईयर DElEd third semester का 2019 का सेट है, यह तृतीय सेमेस्टर है आपका विज्ञान का। आप लोग देखेंगे और अंत तक बने रहेंगे। और जो भी प्रशिक्षु हो मेरे मेरे भाई, और मतलब बेसिक से करना चाहते हैं बिल्कुल सारे सब्जेक्ट, चाहे मैथ हो, चाहे साइंस हो, चाहे SST हो, चाहे कंप्यूटर है, प्लेलिस्ट में आ जाइए या फिर आप टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, आपको सारे के सारे लेक्चर देखने को मिल जाएंगे। आपको यहाँ तक कि यूपी टेट के भी सभी लेक्चर मिलेंगे, सुपर टेट के भी मिलेंगे मेरे भाई, फ्री बिल्कुल मिलेंगे। तो आप आइए तो सही, चलिए। और आपको सारे के सारे वीडियो का लिंक इस वीडियो के नीचे भी मिल जाएगा ना। चलिए हम लोग देख लेते हैं किस प्रकार से प्रश्न को यहाँ पे दिया गया था, 2019 में पूछा गया था। देखिए 2019 में पहला प्रश्न जो पूछा गया था यहाँ पे बहुविकल्पी, आपको पता है पांच क्वेश्चन होते हैं बहुविकल्पी में। जो पहला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है मेरे भाई, हरित लवक पाया जाता है, हरित लवक किस में पाया जाता है? आपको पता है वनस्पति कोशिकाओं में हमको हरित लवक देखने को मिलता है, ये बातें पता है। अब इधर चौथा क्वेश्चन देखिए, आपको जो स्क्रीन पे दिख रहा है, द्रव के किस, द्रव के गैस में, द्रव के गैस में बदले, बदलने की क्रिया को क्या कहते हैं? जो द्रव होता है अगर वो गैस के फॉर्म में बदलता है, उड़ता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? वाष्पीकरण कहते हैं, वेपराइजेशन कहते हैं मेरे भाई। ये बातें आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? बच्चे बच्चे को पता है मेरे भाई, ग्राहम बेल ने किया था। आपको पता होना चाहिए टेलीफोन का आविष्कार ग्राहम बेल ने किया था, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट, पांचवा इधर वाला, चना मटर की जड़ों में, जड़ों की गांठ में कौन सा एक तरह से जीवाणु पाया जाता है? आपको पता है नाइट्रोजनिक जीवाणु होता है जिसका नाम होता है राइजोबियम। ये आपको इंपॉर्टेंस है, काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है और बहुत बार एग्जाम में पूछा भी गया है, इस वजह से आप इसको याद कर लीजिए। चलिए अब इस क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। कार्बन का क्रिस्टलीय रूप क्या होता है? कार्बन का क्रिस्टलीय रूप का मतलब कार्बन के दो रूप होते हैं, आपको पता होना चाहिए। एक द्रव रूप होता है, क्रिस्टलीय रूप होता है, मतलब जिसका आकार पहले से फिक्स होता है। जो पहले से फिक्स होता है उसमें देखिए हीरा क्या काजल होगा? नहीं होगा। जंतु चारकोल होगा? नहीं होगा। कोयला होगा? नहीं होगा। क्या होगा भैया? हीरा होगा। हीरा होगा, बकमिनिस्ट्रीन फुलरीन होगा, यह सारी चीज़ें होंगे। तो आप इतनी चीज़ें याद रखेंगे मेरे भाई। चलिए अब आ जाते हैं अति लघुत्तरीय वाले प्रश्न पे। अब देखिए अति लघुत्तरीय के प्रश्नों को आप देखिएगा ध्यान से और लिखना है हमको सटीक आंसर, तभी एग्जामिनर हमको उत्तर देता है, आ, मतलब कि नंबर देता है। अच्छा, एक एक नंबर का होता है तो सटीक आंसर लिखना होता है, घुमा फिरा के नहीं लिखना होता है हमको। अगर दो ही वर्ड याद हैं अच्छे से तो अच्छा वाला लिखें, जिससे कि हमें डायरेक्ट उसका एक तरह से आंसर पता चल जाए। या नहीं घुमा फिरा के लिख दें, एग्जामिनर भी कंफ्यूज हो जाता है, इस वजह से आप फेल हो जाते हैं। चलिए देखिएगा, पहला क्वेश्चन पूछा गया है, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ाने पर क्या होता है? देखिए कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2, जब CO2 बढ़ेगा मेरे भाई तो टेम्परेचर यानी कि हमारे अर्थ का टेम्परेचर यानी कि ताप जो होगा बढ़ जाएगा। जब ताप बढ़ेगा तो ग्लेशियर पिघलेंगे, जो बर्फ़ जमे हैं ध्रुवों पे, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव पे, जब वह पिघलेंगे तो आपको पता है जैसे इंडोनेशिया देश हो गया, बहुत सारे ऐसे देश हैं जो कि ज़मीनी स्तर से बिल्कुल नीचे की तरफ हैं। समुद्री स्तर से अगर देखा जाता है, जो भी ऊंचाई मापी जाती है समुद्री स्तर से मापा जाता है, तो समुद्री स्तर से अगर देखा जाए तो बहुत नीचे होते हैं और वो डूब रहे हैं। क्यों? क्योंकि टेम्परेचर बढ़ने के कारण।
टेम्परेचर अगर बढ़ेगा तो ग्लेशियर पिघलेगा, ग्लेशियर पिघलेगा तो अलग बहुत सारे छोटे छोटे जो एक तरह से द्वीपीय देश हैं वो डूब जाएंगे, और प्लस पोल्यूशन बढ़ेगा, आदमी जी नहीं पाएगा, है ना, गर्मी बहुत ज़्यादा लगेगी, तो ये सारे सिचुएशंस आ जाएंगे मेरे भाई ना। अगला क्वेश्चन देखिए, जड़ किसे कहते हैं? जड़ किसे कहते हैं? पौधों में पाए जाने वाले जड़ों के कितने प्रकार होते हैं? पहले हम आपको बताते हैं जड़ किसे कहते हैं। देखिए बहुत ही शानदार लाइन, एक ही लाइन लिखिए, बहुत सुंदर सा लिखिए। जड़ भूमि के अंदर प्रकाश से दूर, क्योंकि नीचे जाते हैं ना, तो प्रकाश से दूर जल की तलाश में गुरुत्व की ओर वृद्धि करते हैं। हमने क्या बोला? जड़ भूमि के अंदर प्रकाश से दूर जल की तलाश में गुरुत्व की ओर वृद्धि करते हैं। जड़ें जो होती हैं मृदा में विभिन्न प्रकार के खनिज लवणों का अवशोषण करती हैं और तना, पत्ती, है ना, हर एक टहनियों में पहुंचाती हैं। ठीक है, यह बातें याद रखेंगे। अब जड़ कितने प्रकार की होती हैं? दो प्रकार की होती हैं। एक होता है मुसला जड़। कौन सा जड़? मुसला जड़ होता है मेरे भाई, है ना। एक होता है रेशेदार जड़। तो आप वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, अपने भाई बहन को जोड़िए। जब तक अब आपका एग्जाम नहीं होता, एक दो दिन की गैप में हम लाया करेंगे यह सीरीज, ठीक है। मुसला जड़ और रेशेदार जड़। जो मुसला जड़ होता है उसे हम टैप रूट भी कहते हैं, T A P R A R double O T, root, ठीक है ना। और टैप रूट के अंदर वह सारे फल फ्रूट्स आते हैं, जैसे गाजर हो गया, मूली हो गया, उन सब का जड़ देखिए बिल्कुल सीधा होता है, है ना, फैले नहीं होते हैं। गाजर, मूली, शकरकंद, प्याज, ये सब आ जाते हैं। और लेकिन जो दूसरा जड़ होता है उसे रेशेदार जड़ कहते हैं। रेशेदार जड़ का और एक नाम है जिसका नाम है अपस्थानिक जड़। क्या नाम है? अपस्थानिक जड़। जो अपस्थानिक जड़ होता है, जैसे कि ज्वार हो गया, गेहूं हो गया, धान हो गया, मक्का हो गया, गन्ना हो गया, बाजरा हो गया, इन सब की जड़ें जो होती हैं फैली हुई होती हैं, रेशेदार होती हैं। तो याद रख लेंगे, हो गया। आगे चलिए, कैंची किस प्रकार का उत्तोलक है? देखिए उत्तोलक तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें फलक्रम होता है, मतलब आलम्ब होता है, फलक्रम जिसे कहते हैं। देखिए कैंची कैसी बनी होती है? ऐसे बनी होती है, जिसका फलक्रम बीच में होता है, मतलब कैंची को आप इधर से दबा सकते हैं, इधर से दबा सकते हैं, इधर से आप भार रख सकते हैं। तो जिसका भार साइड में हो और फोर्स आप इधर लगाएं। मैं इसको पहले इरेज करता हूँ, देखिए कैंची बनाता हूँ यहाँ पे भाई, ये कैंची मान लीजिए, ये देखिए आलम्ब है, इसे कहते हैं आलम्ब, आलम्ब कहते हैं। और जब आप कपड़ा काटेंगे तो यहाँ पे, यहाँ पे रखेंगे तो ये भार है, भार है, और यहाँ पे फोर्स लगाएंगे, बल है। तो बल और भार जिसके जिसके साइड में होता है, आलम्ब बीच में होता है, तो हम कहते हैं यह प्रथम प्रकार का उत्तोलक है। ठीक है, अब देखिएगा अगर बल बीच में आ जाता है तो द्वितीय प्रकार का उत्तोलक, बल बीच में आता है तो भार और आलम्ब दोनों साइड साइड में हो जाएंगे। लेकिन अगर भार बीच में आ जाता है और आलम्ब और बल साइड साइड में होते हैं तो उसे कहते हैं तृतीय प्रकार का उत्तोलक। क्लियर है मेरे भाई? चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
पॉलीथीन बहुलक के दो उपयोग लिखिए, सिर्फ दो उपयोग बताने हैं। पॉलीथीन बहुलक के क्या होता है, पॉलीथीन बहुलक के दो उपयोग बता दीजिए। पॉलीथीन बहुलक के दो उपयोग, पॉलीथीन बहुलक से आप क्या-क्या बना सकते हैं? बाल्टी बना सकते हैं, खिलौना बना सकते हैं, कठोर पाइप बना सकते हैं। हो गया पहला उपयोग। दूसरा उपयोग, रसायनों में प्रयोग होने वाले आप पात्रों को निर्माण कर सकते हैं, जो रसायन जिस जो बहुत जल्दी गलते नहीं है, जैसे कि डब्बा हो गया पानी पीने वाला, पीते हो ना मजबूत वाला, उससे वह भी बना सकते हो आप। मजबूत पॉलीथीन बना, मजबूत प्लास, पॉल, मतलब प्लास्टिक की वस्तु बना सकते हैं, जिस, जैसे कि जो टेलीफोन का बॉडी होता है, जैसे पहले टेलीफोन जो लैंडलाइन वाला होता था, टेलीफोन प्लास्टिक वाला होता था, वह बना सकते हैं, बाल्टी बना सकते हैं मजबूत वाला, यह सारी चीज़ें, ठीक है। देखिए अगला, दूरदृष्टि दूर करने के लिए चश्मे में कौन सा लेंस उपयोग करते हैं? मात्र एक लाइन में लिखना है। दूर में कितने वर्ड हैं? दो वर्ड हैं। तो दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए हम उत्तल लगाते हैं, तीन अक्षर वाला शब्द लगाते हैं। अगर बोलता है निकट दृष्टि दोष, तो निकट में तीन वर्ड है। निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए हम अवतल लगाते हैं। क्या लगाते हैं? अवतल में चार वर्ड है, तो याद रखना दो वर्ड वाला तीन वर्ड के पास जाएगा और तीन वर्ड वाला चार वर्ड के पास आएगा। क्लियर है? अगला प्रश्न देखिए, बहुत अच्छे से हमने साइंस पढ़ाया हुआ है, आ जाइए, आपको कभी भी कोई चीज किसी पार्ट में प्रॉब्लम नहीं होगा। कौन सा जंतु मरुस्थलीय वातावरण के लिए अधिक उपयुक्त है और क्यों है? भैया ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए जो मरुस्थलीय जीव होते हैं, पहली बात है उनको पानी की कम जरूरत पड़ती है, है ना, वह वहाँ पे सर्वाइव कर सकें, ऐसे ही जीव वहाँ पे रह पाते हैं। तो पहली बात है वहाँ पे जितने भी जीव होते हैं, जितने भी पेड़ पौधे होते हैं, वह मांसाहारी होते हैं। पहले इस बात को याद रख लेना, यानी कि वहाँ पे पानी की कमी है, है ना, इस वजह से वहाँ पे फल फ्रूट्स बहुत कम उगते हैं, बहुत कम क्या ना के बराबर उगते हैं, जिसके कारण वहाँ पे मांसाहारी जीव ही सर्वाइव कर पाएंगे। जंतु पानी की ज़रूरत पूरे करने के लिए अपना मांसाहारी पौधों पर निर्भर होते हैं, इस बात को याद रखना। और जो मांसाहारी पौधे होते हैं ना, वह छोटे-छोटे जीवों पर निर्भर करते हैं, वो आते हैं जैसे उसको बंद करके खा जाते हैं, ठीक है, यह पहला हो गया। दूसरा, मांसाहारी जीव जंतु के शिकार से उनको नमी मिलती है, इस वजह से उनको पसीना भी नहीं होता है। कुछ जीव ऐसे हैं जो उनको पसीना नहीं होता है, ये चीज़ें याद रखेंगे। जैसे कुछ एग्जाम्पल देते हैं, प्राइनोसोमा, क्या नाम है? प्राइनोसोमा, याद रखना, प्राइनोसोमा, प्राइनोसोमा हो गया, सोमा हो गया। और कौन से एग्जाम्पल है भैया इसके, तो बता देंगे छिपकली एक प्रकार की होती है, छिपकली मालस, इसका नाम है छिपकली, छिपकली मालस, क्या नाम है? मालस, याद रख लेना भाई, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, छिपकली मालस हो गया। इसके बाद है जहरीली हेलोडर्मा, जहरीली हेलोडर्मा, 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 यह भी एक जीव है। इसके बाद है लाल चींटियाँ हो गई, तो यह चीज़ें हो गई, तो यह चीज़ें याद रखना आप, ठीक है ना। यह हो गए हमारे जीव जंतु जो कि वातावरण को सर्वाइव करने के लिए मरुस्थल में रहते हैं। अब आ जाते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न।
प्राकृतिक संपदा क्या है, प्राकृतिक संपदाएं क्या हैं, इसके संरक्षण के लिए उपयोग लिखिए। देखिए प्राकृतिक संपदाएं क्या हैं आपको पता होनी चाहिए मेरे भाई। प्राकृतिक संपदाएं का मतलब कि एक तरह से कह लीजिए आपकी जिस वस्तु को हम अपने लाभ के लिए उपयोग करते हैं वही संपदा होती है। संपदा क्या होता है अगर आपसे कोई पूछे प्राकृतिक संपदा क्या होता है, तो जिस वस्तु के उपयोग के लिए, जिस वस्तु के मतलब लाभ हमसे मिले और उसको हम दोहन करने लगे, उसके लाभ में, उसके लालच में आके। जैसे कि पेड़ पौधे हैं, हमें पता है इससे हम कागज़ भी बना सकते हैं, इसको काट कर बेचेंगे तो पैसे मिलेंगे, यहाँ पे अगर इसको काट देंगे तो हम खेती कर सकते हैं या फिर वहाँ पे बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनवा सकते हैं। तो उसको काटने का मतलब प्राकृतिक चीज़ों को आप दोहन कर रहे हैं। जैसे डैम है, डैम बनाते हो, बांध बनाते हो पहाड़ी वाले इलाकों में, तो वहाँ से झरने के रूप में गिरता है, नीचे टरबाइन लगा के आप वहाँ से करंट मतलब कि विद्युत निकालते हो, तो वह सारी चीज़ें। अब हम पानी तो अपने रास्ते बह रहा था, आपने डैम बनाया, कभी बाढ़ आएगा तो घर पूरा उसके आसपास वाले क्षेत्र में बह जाएगा, सारी चीज़ें, जैसे उत्तराखंड में अक्सर होता रहता है कुमाऊँ वाले इलाके में। तो यह चीज़ें आप देख पा रहे हैं। तो समझ गए प्राकृतिक आपदाएँ क्या होती है, इसके संरक्षण इसके संरक्षण के लिए यह चीज़ें होनी चाहिए कि पहला पेड़ पौधे ज़्यादा लगाएँ, मानव हस्तक्षेप को रोकें, है ना, यह कार्बन डाइऑक्साइड को बढ़ने से रोकें, यह सारी चीज़ें हैं। ठीक है भाई, जैसे कि अगर बात कर लें जल हो गया, वायु हो गया, मिट्टी हो गया, पौधे, पशु, ये सब क्या है हमारी प्राकृतिक संपदा है, प्राकृतिक पैसे रुपया है, यह चीज़ें समझ लीजिए। पैसा रुपया भी तुच्छ है इसके आगे। अगले प्रश्न देखते हैं, ऊष्मा संचरण की कितनी विधियां हैं, किसी एक विधि को लिखिए। ऊष्मा संचरण की तीन विधियां हैं, कोई इसमें वाष्पोत्सर्जन नहीं जोड़ेगा, याद रखना। पहला है चालन, जिसे हम कंडक्शन कहते हैं, दूसरा है संवहन, संवहन होता है, दूसरा संवहन है, और जो तीसरा है मेरे भाई ना विकिरण है। क्या है? विकिरण है, विकिरण। अब किसी एक विधि को आप डिराइव कर दीजिए, हम डिराइव कर लेते हैं क्या, चालन को। चालन एक ऐसी युक्ति है जो कि किसी ठोस में ही गुजर सकती है, जैसे कि लोहे का छड़ लेकर एक तरफ गर्म करेंगे दूसरी तरफ अपने आप गर्म हो जाएगा। संवहन क्या है? संवहन एक ऐसी युक्ति है जो कि ऊष्मा का जो एक तरह संचारण करेगी, एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाएगी, वो केवल और केवल किस तरह से ले जाएगी, द्रव और गैस के माध्यम से ले जाएगी। ये बात भी याद रखेंगे, ये ठोस में नहीं होता है, बस ठोस और द्रव और गैस में होता है। और जो चालन होता है यह द्रव में और गैस में नहीं होता है, केवल ठोस में होता है, ये बात भी याद रखेंगे। विकिरण जो होता है वह एक तरह से महसूस करते हैं, जैसे तपता जला दिए आप तो उसमें आपको उसके आसपास से अगर आप गुजरेंगे तो आपको गर्म फील होगा, जैसे कि सूर्य की किरण से हम हमारी पृथ्वी गर्म हो जाती है तो विकिरण के कारण होती है। क्लियर है? आगे चलते हैं, प्रतिजैविक दवाएं किसे कहते हैं, इनका उपयोग लिखिए। देखिए भाई, प्रतिजैविक जो दवा होती है इसे एंटीबायोटिक भी कहते हैं, जो कि एक यौगिक होता है। मात्र इतना लिख देंगे एग्जामिनर खुश हो जाएगा।
यह एक यौगिक होता है। यौगिक का मतलब कि जिसे हम अलग नहीं कर सकते, एक बार बन गया तो बन गया दवा। इसके बाद यह रोगाणुरोधक होते हैं, यौगिकों का समूह होता है। यह कवक और प्रोटोजोआ के प्रोटो कवक और प्रोटोजोआ से होने वाले जो संक्रमण होते हैं उसका भी इलाज करते हैं यह। बस काम खत्म। आगे चलिए, पत्तियों के कार्य क्या होते हैं लिखिए। पत्तियों के कार्य क्या होते हैं भैया, ये पूछने वाली बात कोई है? बताओ भैया। पत्तियों के कार्य बहुत सारे होते हैं मेरे भाई, नहीं भाई केवल एक ही होता है। खाना बनाना, भोजन का निर्माण करना, प्रकाश की उपस्थिति में, प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड को लेना, ऑक्सीजन को निकालना और जो होता है कि एक तरह से पानी को, मतलब हवा पानी को लेना, इसके माध्यम से हरित एक तरह से कह लीजिए हरित लवक का निर्माण करना और प्लस भोजन निर्माण करना। भोजन को निर्माण करके जाइलम और आपको फ्लोएम पता होगा, जाइलम और फ्लोएम, फ्लोएम समझ लीजिए, फ्लोएम के माध्यम से क्या करता है, पूरे जड़ सहित जड़ में भोजन पहुंचाता है। यह बात याद रखेंगे। हो गया पत्तियों का काम। आगे लिखिए, प्रकाश के अपवर्तन के नियम बताइए। ठीक है, परावर्तन पूछता तो बताता, लेकिन प्रकाश का अपवर्तन पूछा गया है तो प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम हैं। पहला तो यह, देखिए प्रकाश का अपवर्तन क्या होता है, कोई एक माध्यम से अगर दूसरे माध्यम में कोई प्रकाश किरण जाती है तो अपने मार्ग से विचलित हो जाती है। अगर ठोस से सरल में, ठोस से ठोस माध्यम से विरल माध्यम में जाती है कोई प्रकाश की किरण तो अपने मार्ग से क्या होती है, ठोस से विरल में आती है तो अपने मार्ग से दूर चली जाती है, मतलब अपने अभिलंब से दूर चली जाती है। अगर कोई प्रकाश किरण मतलब कि विरल माध्यम से ठोस माध्यम में आती है, विरल माध्यम से मतलब सघन माध्यम में आती है, तो इसका मतलब है कि अपने अपने अभिलंब की तरफ क्या होती है, झुक जाती है, झुक के चलती है। अब देखिए पहला नियम ये कहता है कि आने वाली प्रकाश किरण और जालने वाली प्रकाश किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं, एक ही बिंदु में होते हैं। दूसरा नियम यह होता है कि आने वाला जो प्रकाश किरण है, यानी कि आपतित किरण की ज्या, ज्या, ज्या मतलब कि sine, sine I, sine I, आपतित किरण की ज्या साइन आई, आपतित किरण की ज्या sine I, sine, sine I, sine I और आप और परावर्तित किरण की ज्या sine R, sine R, sine R, इन दोनों का अनुपात जो होता है एक अपवर्तनांक होता है, एक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स देता है हमें, एन होता है। बस ये दोनों नियम हो गए। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। उत्तल दर्पण के द्वारा किस प्रकार का प्रतिबिंब बनता है? भैया उत्तल दर्पण पूछा गया है। उत्तल दर्पण से हमेशा और हमेशा छोटा प्रतिबिंब बनता है, वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है, वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है, याद रखना है, वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है, सीधा बनता है, वस्तु छोटा है और सीधा है, अगर सीधा है तो आभासी होगा, आभासी होगा, याद रखना है, आभासी होगा। और दर्पण में वस्तु हमें, वस्तु को जो सीधा बनता है वो दर्पण के दूसरी तरफ बनता है, यह बात भी याद रखेंगे। बस ऐसे बताना है, आभासी प्रतिबिंब बनता है हमेशा और हमेशा। इसके बाद सूक्ष्म जीवों, सूक्ष्म जीवों की उपयोगिता बताइए। देखिए सूक्ष्म जीवों का उपयोगिता बहुत सारा है। अगर देखोगे आप जो पैडी होता है, जो गेहूँ होता है, जो हमारा खाद्यान्न फसलें होती हैं, इन्हीं के कारण होता है। जैसे मैं कुछ बताता हूँ इनका उपयोग दही के निर्माण में, दही बनाती हैं, ब्रेड बनाती हैं, केक बनाती हैं, इन्हें इनके माध्यम से ही बनता है। अब आपको पता होगा इनके उपयोग पहले एल्कोहल में भी होता था। ऐतिहासिक काल में अगर देखा जाए तो एल्कोहल बनाने में भी इनका उपयोग होता था। जैसे किण्वन सिरका भी बनाने में भी यूज होता है, सिरका देख लीजिए। पर्यावरण को यह स्वच्छ रखती हैं, तो ये सब सारे कारण हो गए। बताओ कोई दुविधा हुआ है इतने सारे प्रश्न करने में? अगर आपने इतना कर दिया ना तो सच बता रहा हूँ एग्जामिनर खुश होकर आपको बहुत अच्छा नंबर पूरा फुल में फुल देगा मेरे भाई। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, मैथ वाले लेक्चर में मिलेंगे। और पूरा का पूरा बेसिक क्लास मैंने एक एक करके एक एक क्लास लिया है, साइंस का भी, SST का भी, मैथ का भी। प्लेलिस्ट में आ जाइए या फिर डिस्क्रिप्शन चेक करिए, इसी वीडियो के नीचे टेलीग्राम का लिंक भी मिल जाएगा आपको, टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइए या फिर इस वीडियो के, इस चैनल के प्लेलिस्ट में आ जाइए, वहाँ पे सब कुछ मिल जाएगा। धन्यवाद।